हेलो फ्रेंट्स वेलकम अगें तो आर चैनल ट्रेवलिंग रिच्वल्स और ट्रेवलिंग रिच्वल्स में आज हम आपको फिर से लेकर जा रहे हैं अगर आप लोग भी नौइडा गाजियाबाद में रह रहे हैं और आप लोगों को भी मेरी तरह हैंडी क्राफ्ट में इंट्रेस्ट है तो ये नौइडा हाट बेस्ट प्लेस है आने के लिए तो चलिए देखते हैं आज वहाँ पर कौनसी कौनसी शोप्स लगी हुई हैं अगर आप अपने घर के लिए कुछ ग्लास के शोपीस, क्रिस्टल के शोपीसिस खरीदना चाते हैं कुछ अच्छे से वाइब्रेंट और कलरफुल टेबल लैंप्स खरीदना चाते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे ओप्शन आपको मिल जाएंगे 4 सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक Noida Heart में लगा हुआ है यह Noida Bazaar और अगर आप अपने घर के लिए कुछ handmade different decorative pieces खरीदना चाते हैं तो यह best time है जाने के लिए मैं जब भी Noida Heart जाती हूँ तो मेरा जो सबसे पहला target होता है वो होता है यह jewelry shop अगर आप किसी भी heart में जाएं और वहां जाकर एक दो जुमके या necklaces खरीद कर ना लाएं तो फिर heart में जाने का मतलब ही क्या है आप जब यहां जाएंगे आपको यहां बहुत सारे oxidized jewelry के और silver jewelry के options मिल जाएंगे जो आप खरीद सकते हैं यह hanging planters जो है यह macram से बने हुए hangars हैं बड़े खुबसूरत लग रहे थे यह आप खरीच सकते हैं 350 में यह with pot आपको दे रहे थे और इसके अलावा जूट के bags हैं baskets हैं बहुत सारे options यह basket और यह bags बहुत सारे options यहां पर थे decorative pieces की तो भर मार थी और साथ में handloom की bad sheets खरीदना must है अगर आप noida heart जा रहे हैं तो यहां से handloom की bad sheets ज़रूर खरीद कर लाईएगा यह बात आपको मेरी माननी पड़ेगी मैं इस वीडियो में ही आगे आपको यह bad sheets पूरे अच्छे से दिखाने वाली हूँ इनके क्या price हैं वो भी बताने वाली हूँ इनके sizes कैसे हैं वो भी दिखाने वाली हूँ और आप यहां जाकर bargain easily कर सकते हैं यह थोड़ा बहुत उपर नीचे अपना price रखते ही हैं आप bargain कीजिए और अच्छा आप एक shopping करके यहां से ला सकते हैं कहां से आप भी आप? खुर्जा से हैं क्या ना है आपका? आपका आपका यह बज रहा है आज मैं Noida Heart सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाने के मकसद से गई थी बट पता नहीं क्या-क्या में लेकर आगी ज्यादा shopping मैंने नहीं की पर फिर भी काफी कुछ में लेकर आई हूँ इस वीडियो में आगे मैं आपको बताऊंगी मैं क्या-क्या लेकर आई हूँ और क्या उनके prizes हैं तो आईए चलिए मेरे साथ मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं Noida Heart से क्या-क्या खरीद कर रही हूँ आईए चलिए सबसे पहले हम देखते हैं इस Hand Loom Hand Woven bed sheet को यह जो आप bed sheet देख रहे हैं यह Hand Loom की bed sheet है Hand Woven है और color देखिए आप इसका कितना सुंदर सा color है और इसके अलावा यह जो आप bed देख रहे हैं इसका size देखिए यह king size bed है इस size की bed sheet मिलना काफी मुश्किल रहता है और मैं डर रही थी actual में इस bed sheet को खरीदते हुए, मुझे ये डर था कि पता नहीं मेरे bed पे ये fit आएगी या नहीं, बट ये bed sheet perfectly fit आई है, आप इसके mattresses देखिए, mattresses भी इसके coffee मुझे है, six inches के mattresses हैं, उसके बावजूद भी ये bed sheet perfectly fit आई है इस bed पे, और ये pillow covers भी overlapping वाले pillow covers ह मेरे pillow's भी मेरे काफी मोर्टे थे तो उसके बावजूद थी, ये perfectly fit हो गए मेरे pillow's पे, ये वो दूसरी bed sheet है, जिसके पारे में बात कर गए थी, आप इसका size देखिए, एक्तम full size ये bed sheet है, कितनी बड़ी, और मैंने बताया था आपको ये king size bed है, और इतनी बड़ी bed sheet मिलना आसान नहीं होता, और आप size देखिए, कितना पढ़ियास, इसका size है, और इसका fabric cotton है, और धुलने के बाल, ये और अच्छा हो जाने वाला है, ये दोनों bag sheets, 1000 रुपीज में में लेकर आई हूँ, बार देखिए, काफी अच्छा सा मोसम है, बारिश हो रही है, आईए मैं द तो इन प्लांटर्स का 250 इच हमें rate बताया गया था, फिर पाद में हमें बारगेन करना पड़ा, उसके बाद हम 550 रुपीज में ये चारो प्लांटर्स लेकर आए हैं, जो काफी अच्छी डील थी, मोसम आज काफी अच्छा है, बट उसके बाद भी पहार बहुत ज्यादा humidity है, बिना AC के बैठाने जा रहा है, अगर आप मुझे Instagram पर और Facebook पर फोलो करते हैं, तो आपको मेरे जुमको के प्यार के बारे में तो पता ही होगा, अगर मैं Noida Heart जाती हूँ तो जुमके ज़रूर लेकर आती हूँ, ये जुमके मैंने लिये थे 300 में, ये ओक्सिडाइज ज साथ है, काफी elegant, lightweight है, मुझे बहुत अच्छे लगे और मैंने जटाक से इनको खरीद लिया, आज जब मैं Noida Heart गई थी, तो मेरा मकसद सिर्फ और सिर्फ वीडियो बनाना था, मुझे शॉपिंग नहीं करनी थी, बट उसके बावजूद भी मैं काफी सारी शॉपिंग करके ले आई, यह Noida Heart में Noida Bazaar लगा हुआ है, चार सितंबर से लेकर 19 सितंबर तक, आज जब हम गए अच्छे तारिक थी, पर अभी पूरी तरह से वहाँ पर दुकाने नहीं लगी थी, वहाँ पर जो शोप की पर्स थे, उन्होंने हमें बताया कि कल यानि के साथ सितंबर से य लग जाएगी, तो आप लोग अगर Noida रास पास में रह रहे हैं, तो यह Noida Heart में Noida Bazaar जाना मस्ट विजिट है, आप लोग जरूर होकर आईए, अगर आपको हैंडलूम्स में हंडी क्राफ्ट में इंट्रेस्ट है, आप अपने जो लगुद्यों के कारीगर्स हैं, उनको स लेंगे, तब तक के लिए देखते रहेंगे ट्रावलिंग रिच्वल्स